लो फ्रेंड आज मैं फिर हाजिर हुई हूई हूँ कुछ नया लेके कुछ अच्छा लेके देखिए आज मैं आपको गुलहेड की कटिंग लगाना बताती हूँ देखिए आप यह आपका गुलहेड है और इसकी हार्ड ब्रांचिज लीजेगा कम से कम इतनी मोटी इसको आप हमेशा जब कट करें तो आडा कट करें इस तरह से कभी भी सीधा कट नहीं करना चाहिए इस तरह से नहीं करना चाहिए बलकि आपको देखिए इस तरह से आडा ऐसे जैसे कलम बन जाए इस तरह से आपको कटिंग करना चाहिए देखिए बारिश हो गई है मैंने अपनी कटि पहले से ही स्टार्ट कर दी थी मैं एक फ्रेंट के यहां गई थी और मैंने वहां से यलो कलर का बहुत सुन्दर था उनका और मैंने वहां से ब्रांचेस कट कर ली और मैंने लाके कल लगा दी थी लेकिन फ्रेंट्स बेनिफिट यह रहा मेरे को मैंने कल कटिंग लगाई तो क कल भी बारिश होई मझे हमारे यां आज भी बारिश हो रही है और वो बहुत जल्दी ग्रोध कर लेगी देखिए मैं दिखा देती हूं कटिंग भी यह देखिए यह मैंने चार कटिंग लगाई हुई है आपको लग रहा होगा कि इसके ऊपर यह ग्रीन ग्रीन क्या लग रहा है तो यह मैंने फंगी साइड लगाया हुआ है आपके पास फंगी साइड नहीं हो तो आप हल्दी भी यूज कर सकते हैं हल्दी के साथ साथ आप ऐलो वेरा जैल होता है वो भी यूज कर सकते हैं आप इसको ऊपर और नीचे दोनों साइडों में फंगी साइड लगाएं या ह लगाना है उपर भी और नीचे भी और इसमें हमने गमले में इस तरह से डाल दिया मुझे लगता है शायद ये प्लांट देखे अभी इसकी पतियां ग्रीन है और शायद सक्सिज हो भी जाए तो क्या होता है कि हमारा ऐसा नहीं है कि हमने चार कटिंग लगाई चारों हो सकता हो एक सक्सिज हो और यह भी हो सकता है कि चारों सक्सिज हो जाए तो हमने कोशिश की बहुत बढ़िया रिजल्ट भी रहेगा हंडेट बन परसेंट इसमें से चारों सक्सिज होंगी क्योंकि फंगी साइड है प्लस बारिश का भी बैनिफिट मिलेगा तो आप लोग benefit है लगा सकते हैं बहुत अच्छी तरीके से तो फ्रेंड्स अगर आपको आज का मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा एंड सस्क्राइब कीजिएगा बाय फ्रेंड्स